Shimla Manali today weather में आपका स्वागत है। आज 21 अप्रैल। गाइज मैं आपको बता दूं कि लगातार तीन चार दिन से Manali में हैवी स्नोफॉल हो रहा है, जिस कारण से आपकी अटल टनल भी क्लोज़ कर दी गई है और सोलांग वैली तक आपका स्नोफॉल पहुंच चुका है। और हमें उम्मीद है कि थोड़ा बहुत आपको मॉल रोड पर भी देखने को मिलेगा। तो वेलकम है आप सभी का एक बार न्यू वीडियो में। आज 21 अप्रैल है गाइस और लगातार Manali में हैवी स्नोफॉल हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप आना चाहते हो और live snowfall को एंजॉय करना चाहते हो तब तो आप आ जाओ। अगर आप चाहते हो कि नहीं हमें live snowfall को अभी नहीं देखना है, हमें सिर्फ पहले की स्नो देखनी, तो आप एक हफ्ते बाद अपना प्लान करो। मैं यही यही बोलना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पे लगातार पाँच छः दिन से बारिश और बर्फ़बारी हो रही है। शिमला की अगर बात करूँ मैं गाइस, तो शिमला में लगातार ओले गिर रहे हैं और बारिश हो रही है और टेम्परेचर एकदम ठंडा हो चुका है, जिस वजह से यहाँ पे घूमने की प्रॉब्लम आपको आ सकती है। क्योंकि गाइस अगर बारिश लगी होगी, लगातार बारिश होगी, बर्फ़बारी होगी, तो आप लोग घूम नहीं सकते, आपको अपने ही कमरों में बैठना पड़ेगा। तो मैं आपको बता दूं कि अभी जो मौसम है आपका तेईस तारीख तक आपको लगातार यहाँ पे बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी। और Shimla Manali Tour Package ke liye आप contact कर सकते हैं Nikhil bhai himachal को। जी हाँ, सही सुना आपने। अगर आप चाहते हो Shimla Manali का टूर निखिल भाई के साथ करना और कम बजट में अपना टूर को कंप्लीट करना, तो प्लीज़ आप contact कर सकते हैं Nikhil bhai himachal, जो मैं हूँ। contact करने के दो तरीके हैं। एक तरीका है आप हमें मेल कर सकते हैं, मेल आईडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, नहीं तो आप चैनल के अबाउट में जाके वहाँ से चेक कर लो। दूसरा तरीका है आप हमें instgram पे contact कर सकते हैं। instgram की आईडी मेरी Nikhilbhaihimachal है। और हमारे चैनल पे आपको स्नोफॉल प्रेडिक्शन और Shimla Manali Tour Package के बारे में जानकारी और आपको हमारे चैनल पे शिमला कुफरी नारकंडा टूर की जानकारी मिलती है और एकदम सही जानकारी मिलती है। देखो गाइज, मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं आपको पुरानी पुरानी वीडियो दिखा के अपने चैनल को ग्रो करूँ, नहीं, जो है जैसा है आप लोगों को बस हम वही बताएंगे। हमारे चैनल के माध्यम से कई कई जगह से लोग घूमने आते हैं, इवन अब तो नेपाल से भी लोग आते हैं, बाहर फॉरेन से भी लोग हमारी वीडियो को देखते हैं और अपना प्यारा सपोर्ट दिखाते हैं। आप लोग भी हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर बात करूँ मैं अभी तेईस तारीख तक आपको लगातार यहाँ पे बर्फबारी और बारिश देखने को मिलेगी, तो प्लीज़ अपने साथ गर्म कपड़े ज़रूर कैरी करें। और यहाँ पे टेम्परेचर बहुत डाउन हो चुका है, आने वाले कुछ दिनों में आपको अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी, बट तेईस तारीख तक आपको यहाँ पे बर्फबारी और बारिश देखने को मिलेगी। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें, जय हिंद।